नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ शृष्टी श्रिवास्तर लोग सभा चुनाओ के वक्त से ही ये चर्चा थी कि बीजेपी की दिगशनेता वसुंद्रा राजे के बेटे दुश्यन सिंग को अब शायद मोधी काबिनेट में जगा मिरे लेकिन चुनाओ बाद वसुंद्रा और उनके बेटे का दिल तूड गया इसी बीच खबरे चली कि वसुंद्रा को बीजेपी का राश्टी अध्यक्ष बनाया जाएगा और अब वसुंद्रा के राश्टी अध्यक्ष बनने से पहले उनके बेटे दुश्यंत को बड़ी जिम्मदारी मिली है चलिए आपको भी बताते हैं पूरी खबर के बारे में दरसल खबरे है कि जालावार से बीजेपी सांसद और पूर्ण मुख्यमंत्री वसुंद्रा राजे के बेटे दुश्यंत सिंग अब राजिस्थान की क्रिकेट राजनीती में उतर आए है दैनेक नग्जोतीर की एक रिपोर्ट के मुताविक दुश्यंत सिंग को जालावार जिला क्रिकेट संग से संबध भारत क्रिकेट क्लब में अध्यक्ष चुना गया है जालावार जिला क्रिकेट संग राजिस्थान क्रिकेट संग यानि RCA के अंदर आता है उसका हिस्सा है और इसे से जुड़े भारत क्रिकेट क्लब में दुश्यन सिंग को अध्यक्ष चुना किया है यानि अब दुश्यन सिंग राजिस्थान क्रिकेट संग का हिस्सा बन चु नौलर सकते हैं आपको इभी पता दे राधिस्थान के पूर मुख्यमंत्री अशोग गहलोट के बेटे वैभब गहलोट और सीपी जोशी जैसे बड़ी नेता पहले RCA के अध्यक्ष रह चुके है यानि फिलहाल बड़ी जिम्मदारी इसलिए भी कहा जा रहा है क्योंकि दु वसुंदराराजे को बीजेपी का राष्टे अध्यक्ष बनाये जा सकता है जी हां लेकिं लोगसबद चुनाओ के बाद जे-पी नडड़ा का कारेकाल खतम हो गया लेकिन क्योंकि कोई राष्टे अध्यक्ष नहीं मिला था इसलिए जेपी नद्दा का कारेकाल आगे बढ़ा दिया गया है लेकिन आप बीजेपी एक नई चेहरे के तलाश कर रही है राज्टे अध्यक्ष पत के लिए और आरेसेस ने वसुंदरा राजे का नाम सबसे आगे किया है ये खबरे अंदर की रही है लेकिन खबरे है कि क्योंकि आरेसेस ने ये कह दिया है कि वसुंदरा राजे को राष्टिय अध्यक्ष बनाना है इसलिए हो सकता है कि वसुंदरा ही राष्टिय अध्यक्ष बने इससे पहले आपको बता दे वसुंदरा राजे की नाराज़गी भी देखने के क्योंकि CM भजनलाल शर्मा को बना दिया गया, तब वसुंद्रा की नाराजगी देखने के लिए मिली थी, वसुंद्रा बीजेपी की कई कारिक्रम में भी नहीं पहुशती थी, कहा गया कि वसुंद्रा की नाराजगी ही है, लेकिन अचानक से सब कुछ थोड़ा बहुत सही आजसे में खबरे थी कि लोग से बाचुनाओं के बाद मोधी क्याविनेट में दुशियन सिंग को जगा मिले, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, दुशियन सिंग को कोई जगा नहीं मिली, जिसके बाद फिर वसुंद्रा के नाराजगी देखने के लिए मिली, वसुंद्रा उंके से फिर किसी भी कारिक्रम में नहीं जाती थी, मीटिंग में नहीं जाती थी, लेकिन आप खबरे हैं कि उनके बेटे को तो बड़ी जम्रदारी मिल ही गई है, साथ ही साथ वसुंदरा को राष्टिय धक्षिम बना जा सकता है, फिलाल इस पर आपके क्या राय है, हमें कमिल करक जरूर बताईएगा, नमस्कार